स्टुडेंट्स एक्सराइज 8.3 हमारी जो चल रही थी उसका थर्ड कोश्चन आपके सामने है थर्ड कोश्चन है एवेल्यूएट हमें दो पार्ट दे रखे हैं और हमें इनकी क्या करनी है वेल्यू फाइंड करनी है अब सबसे पहले आप एक बात समझिए हमारे पास क्वे स्क्वेर सिक्टी थी प्लस साइन स्क्वेर 27 कोश एक बात यहाँपर आपने नोट की क्या ये चारों वेल्यूज क्या है अलग अलग है जब तक ये चारों वेल्यूज अलग अलग रहेंगी हमारा पुश्चन सौल्व नहीं हो पाएगा समझ में आ रही है बात चारों value आपकी अलग-लग नहीं रहने चाहिए अब यहाँ दो भाई है एक तो sign theta है और एक क्या है cost theta है दोनों भाईयों के बीच में और यह लड़ाई कैसे और यह लड़ाई sign theta ने cost theta को phone किया अब जो यह sign theta है ना इसने क्या किया sign theta ने किसको phone किया cost theta को sign कह रहा है cost को कि तेरी यह दोनों value change कर ले भई दोनों value क्या कर ले change कर ले तभी value आएगी हाथों हाथ cost theta जवाब दे रहा है sign को cost theta किसको जवाब दे रहा है sign theta को कि मैं मेरी value क्यों change करूँ तू तेरी दोनों value change कर ले ना ठीक है तो इस बात को लेकर हो गई दोनों के बीच में लड़ाई है sin theta कह रहा है cos को कि two value change कर और cos कह रहा है sin को कि two value change कर अब इनकी लड़ाई देखते देखते एक formula आया बीच में formula आया ये वाला sin theta equal cos 90 minus theta एक formula बीच में या तो कहरा है दोनों भाईयों के भीच में बात हो रही है ये लड़ाई है ये लड़ाई ये कहरा है two value change कर ये कहरा है अब ये formula दोनों को कहता है क्यों लड़ रही हो भाई घर बेठ तो अपने शांति से करोना चल रहा है तो मैं आपको उपाई बता देता हूँ कर देते हैं यह फॉर्मूला क्या कर रहा है साइन थीटा को कि तेरी दो वैल्यू है दोनों में से कोई एक तो कर ले साइन कर रहा है मैं कर लूँगा लेकिन को भी कहें कि इसकी दोनों वैल्यू में से कोई एक चेंज कर ले को भी मान गया साइन भी मान गया कहता है कि एक वैल one दोनों में से किसी एक को change कर दो sin theta का formula क्या है देखो यहाँ sin theta है तो इसको change कर दो cos 90 minus 63 समझ रहे हो cos 90 minus 63 उपर square लगी हो यह तो square लगी plus इसको change नहीं करना क्योंकि condition क्या थी formula की sin theta की condition क्या थी formula के साथ उसने कहा था मैं एक कोई change कर रहूंगा तो एक को change कर दिया दूसरा same रहा है अब cos theta की बारी cos theta किसको change करेगा ठीक है अब हमारे बस cos का related कोई formula नहीं है sin से cos में convert हो रहा है लेकिन एक formula और आता है cos theta is equal to क्या sin 90 minus theta sin से cos में इस तरीके से और cos से sin में इस तरीके से ये formula कह रहा है डरते क्यों हो मैं हूँ ना किसका है ये तुमको इंतजार मैं हूँ ना ये कह रहा है formula कि तुम दोनों डरोबत cos को मैं change कर देता हूँ चिंता ना करो तो cos theta है हमारे पास cos theta को क्या लिख देंगे हम sin 90 minus 17 और उपर क्या लगी हुई है square लगी हुई है कोई tension नहीं plus cos square 73 समझ में आया क्या question में हुआ क्या दोस्तों question में ये हुआ कि उपर वाले function में कोई एक function change करना है numerator में दो function थे एक को change कर दिया denominator में भी दो function थे एक को change कर दिया अब इससे होगा क्या दो line में answer आएगा देखो कैसे आएगा दो line में answer cos 90 minus 63 90 में से 63 minus करो क्या आएगा 27 यहाँ बन गया cos square 27 और यह आपका same पड़ा इसको change नहीं किया था हमने ठीक है यह 27 denominator में क्या बना sin square क्या बना 73 minus कर दिया ना इसको तो क्या बनेगा 73 प्लस यह आपका cos square 73 अब हमारे पास एक formula और होता है कौन सा sin square theta plus cos square theta is equal to 1 यह formula होता है आपके पास यह मैंने आपको बहुत बार repeat करवाया है तो इसको थोड़ा ध्यान से देखिए condition यह है कि यहाँ यह जो theta है जो angles है इनकी value क्या रहनी चाहिए same रहनी चाहिए अगर दोनों तरफ इसकी value same है तो यह formula यहाँ अपलाई हो जाएगा तो देखो same है क्या बिल्कुल same है cos square theta plus sin square theta क्या बन जाएगा 1 बन जाएगा और नीचे sin square theta plus cos square theta क्या बन जाएगा 1 theta same रहना चाहिए theta क्या हो गए same हो गए theta क्या हो गए same तो 1 upon 1 क्या बनेगा 1 answer क्या आएगा भई मेरा favorite answer आया है सबका मालिक 1 तो इस तरीके से आप third part का first part third question का first part solve कर सकते हो second part के अगर बात करें तो बहुत easy है second part भी यहां देखिए sin 25 cos 65 plus cos 25 sin 65 यहां भी यही लड़ाई जल रही है कि plus से पहले 2 function है और plus के बाद में क्या है 2 function है समझ रहे हो बात plus से पहले 2 है और plus के बाद में क्या है 2 तो एक ही काम करना है पहले वालों में से किसी एक को change कर दो बाद वालों में से किसी एक को change कर दो समझ रहे है बात मैं क्या कह रहा हूँ भी यहां 25 को change कर दिया sin theta का formula लगा दिया क्या बन गया cos 90 minus 25 समझ रहे हो इधर से किसको change किया sin को क्या बन गया cos 90 minus 25 इसको change कर दिया समझ रहे हो, इसको नहीं change करना है clear हो गई बात, अब यहां से sine को किस में change कर दिया था cos में, अब दूसरी बार में cos को कर दो, cos theta को क्या लिख दो sin 90 minus 25 समझ रहे हो बात, यह formula दूसरा वाला वहाँ अपलाई हो गया cos theta के जगए sin 90 minus theta, और इसको same रखेंगे, समझ रहे हो बात भई, पहले वाले दो function है उनमें से किसी एक को change कर दिया बाद वाले दो function है उनमें से किसी एक को change कर दिया, लडाई होगी खतम अब कोई बचाई नहीं, तो यहां बच गया cos 65, इसको solve किया तो 65, और यह वाला दोनों multiply कर दिये, तो cos square 65 नहीं बन गया क्या, दो बार multiply हो रहा है तो cos square बन जाएगा, और आगे क्या है, sin 65 into sin 65 क्या बन गया, sin square 65 बन गया, ठीक है na, sin square 65 plus cos square 65 क्या बन गया 1 बन गया, क्यों बन गया क्योंकि cos square theta plus sin square theta क्या होता है यानि के सबका मालिक एक इस तरीके से आपका question number 3 जो है वो complete हो गया दोस्तों